हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स एक मशीन शिवरात्रि के दिन हमने एक और लॉन्च किया हुआ है नया मशीन आप लोगों के लिए। ये 2023 का मॉडल जो है। और ये जो मशीन हमने लॉन्च किया है, ये बहुत ही क्या होता है कि रियर के जैसे बांग्लादेश के हैं या फिर हमारे वेस्ट बंगाल के जहाँ पे वोल्टेज कम आता है तो उनके हिसाब से हमने एक और नया मशीन डिज़ाइन किया हुआ है। और मैं इसकी कुछ फैसिलिटी आपको दिखा देता हूँ, आप लोग देख लीजिए। और ये पार्ट थ्री होगा मेरा मतलब इससे भी मैंने दो मशीनें पहले भी ऑलरेडी दिखा रखा है, दो या तीन दिखा रखा होगा। ये हमारा साथ पार्ट थ्री या पार्ट फोर होगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या था कि इसके ऊपर देखिए हमने डबल फ़ैन कर दिया है, यहाँ पर एक फ़ैन हमने दे दिया, एक ये वाला फ़ैन दे दिया यहाँ पर, और एक फ़ैन हमने यहाँ पे दे दिया, डबल फ़ैन कर दिया है, चार इंच की, वो भी हाई स्पीड की एसी फ़ैन है। ये आपका ऑन ऑफ स्विच है। पहले आप टोटल इसका वो देख लीजिए कि आखिर इसका वो कैसा दिखता है। आप देखिए ये हमारा, पहले आप मेरा एड्रेस देख लीजिए आप यहाँ पे, E B motor magnet charger Sandeep e rickshaw YouTube channel, देखिए Shahjahanpur eight nine three one triple zero one seven two है। ये इसका फीचर्स है, मैं ये देख लीजिए आप लोग, टोटल हो गया। अब इसमें फैसिलिटीज़ क्या है देखिएगा, तो एक तो सबसे बड़ा आप लोगों को मिल जाएगा कि इसमें आप 3000 वाट तक के मोटर चार्ज कर सकते हैं। अभी तक आपकी कोई भी मशीन बन रही थी जो है 2000 वाट तक बन रही थी, लेकिन इसमें आप 3000 वाट तक मशीन मोटर का बिस्किट जो है चार्ज कर सकते हैं। अगर आपका दो इंच है या डेढ़ इंच का मैग्नेट है तो भाई एक साथ चार चार्ज कर सकते हैं। और इसका देखिए आप हैंडल देखिए हमने कितना स्मूथ डिजाइन किया है, पहले निकालने में भी दिक्कत होता था तो अब इसको मैंने और भी स्मूथ कर दिया है। ये आपका पार्टीशन डबल डोर का ही रहेगा। और उसके बाद देखिए इसमें क्या किया हमने, इसमें देखिए आपका ये हमने बड़े वाले मीटर लगा दिए हैं, ये आपका एसी वोल्ट मीटर है और ये वाला है, एक साथ में ड्रीमर लगा दिया गया है। और गॉस मीटर भी देखिए इसी के अंदर दे दिया है। देखिए हमने, देखिए ये रहा गॉस मीटर भी इसी के अंदर हमने दे दिया है। अभी इसको खोल के निकालते हैं, ये गॉस मीटर भी हमारा इसी के अंदर है, मतलब अलग से कुछ नहीं करना है। और गॉस मीटर का एमसीबी भी अलग कर दिया है इस बार। जैसे जैसे रिक्वायरमेंट बढ़ती है वैसे वैसे हम लोग अपना इसके ऊपर कार्य करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम मैं एमसीबी को उठा रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पर आपका एसी वोल्ट मीटर आ गया दो सौ उनतालीस वोल्ट। और ये जो मशीन है मेरी 2000 वाट तक जाती है, 2000 वाट मतलब कि इसकी वोल्टेज है 2000 तक जाएगा। देखिए ये वाला जो बीच वाला एमसीबी है, आपको गॉस मीटर चालू करना है तब चालू करना है, अदरवाइज नहीं चालू करना है। देखिए मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए गॉस मीटर का आ गया, लेकिन जब चलाना है तो यूज करिए, नहीं कराना है तो कोई दिक्कत नहीं, इसके ऊपर बाद में बता देते हैं। देखिए ये हमारा ड्रीमर है, यहाँ पर ये आपका ड्रीमर वोल्टेज कम ज़्यादा करने के लिए यहाँ पर अगर 180 वोल्ट है ना तो भी वोल्टेज पूरा होगा। देखिए इसको मैंने डीसी वोल्टेज उठा दिया है, और किसी में भी एमसीबी आपको बार बार गिराने की जरूरत नहीं है। देखिए ये मैं बढ़ा रहा हूँ वोल्टेज ड्रीमर से। देखिए अगर इसका फुल वोल्टेज की बात करूँ मैं तो देखिए मैंने अभी 180 पे रखा है, 180 वोल्ट पे रखा है यहाँ पर ड्रीमर को।
और यहाँ पे देखिए एरो का निशान है, और यहाँ पे देखेंगे तो आप ये फुल हो गया यहाँ पर, तो मैंने 180 पे रख रहा हूँ इसको, देखिए, और देखते हैं कितने तक जाता है। देखिए हज़ार प्लस तो नॉर्मल हो गया, 180 वोल्ट में भाई हज़ार हो गया, देखिए देख लीजिए, ठीक है। 180 वोल्ट पे हज़ार प्लस हो गया तो समझ जाइए कि कहाँ तक जाएगा ये। आप इसको थोड़ा और बढ़ाता हूँ मैं, इसको 220 तक ले जाता हूँ, देखिए देखिए इसको फुल वोल्टेज एक बार दिखाता हूँ। देखिए मैंने अभी वही किया है क्योंकि घर का वोल्टेज हमारा 235 है। देखिए 1500 प्लस हो गया, देखिए 1600 हो गया, 1700 के समथिंग जाने लगा है, देखिए, और ये 2000 2000 तक जाएगा इसका मीटर, ठीक है। अब अदरवाइज किसी की मशीन में आपने देखा होगा ना तो क्या होगा, डीसी एमसीबी गिराना पड़ता था, लेकिन इसमें डीसी एमसीबी नहीं गिराना है, फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है। देखिए मैं बटन दबा रहा हूँ तो इसका थंप देखिएगा, देखिए मैं बटन दबा रहा हूँ, देख रहे हैं वोल्टेज जीरो, फिर से तुरंत ही ऊपर जाएगा वोल्टेज, देखिए, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि कैपेसिटर भरे हुए छोड़ देंगे तो फटफट आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। बहुत सी मशीनें देखा है कि वो तुरंत बोलते बस तुरंत बंद करो, तुरंत तुरंत बंद करो, ऐसा वाला सीन नहीं है इसमें। अगर आप एक मिनट दो मिनट छोड़ भी देते हैं ना तो कैपेसिटर फटने वाला नहीं है, इसका कुछ नहीं है, क्योंकि सभी चीजें हैवी ड्यूटी का सामान लगा हुआ है इसमें। देखिए मैं दोबारा स्टॉक मारता हूँ, आवाज देखिएगा, देखिए कितना स्मूथ चल रहा है, ठीक है। अब इसको जर्नली मान के चलिए, जैसे मैंने इसको ऑफ कर दिया तो ये वोल्टेज बढ़ना रुक जाएगा आपका। डीसी वाला ऑफ कर दिए हैं तो देखिए थंप मार रहे हैं, देखिए देखिए, ठीक है। ये तो हो गया आपका। अगर मान के चलिए मुझे सिर्फ गॉस मीटर का ही यूज करना है तो ये बीच वाला जो एमसीबी है उसको उठाना है, देखिए इसको चालू कर लेना है, सप्लाई तो देनी पड़ेगी, इसको चालू करके और सिर्फ बीच वाले से लेना देना है, इसको नहीं उठाना है। देखिए गॉस मीटर चालू हो गया, देखिए। और क्वालिटी आप देखेंगे तो काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी बनाया हुआ है, वजन भी काफ़ी अच्छा खासा है। देखिए एयर फ्लो देखिए इसका, ठीक है, ये देखिए, ये गर्म होने की शिकायत इसमें बिल्कुल भी नहीं आएगी, क्योंकि हमने शुरू से ही जो भी अभी तक मशीनों पे काम किया है उस पर गर्म होने की शिकायत तो सोचते ही नहीं है कि गर्म हो या किसी भी कस्टमर का पैसा हमारा वेस्ट जाए। तो इसको खरीदने के लिए ये मेरा नंबर है, इस पर आप कॉल करिए। अगर आके विजिट करना है तो विजिट कीजिए। और एक चीज़ और, अगर इसके साथ अगर आपको डीजे मशीन भी चाहिए, जैसे डीजे का मैग्नेट आपका <clears throat> छः इंची दस इंची बड़े से बड़ा जो डीजे स्पीकर चार्जर है, तो मशीन आपकी यही रहेगी, ध्यान दीजिएगा, मशीन आपकी यही रहेगी। सिर्फ आपको ये पार्टीशन अलग से मैं दूंगा दो, ठीक है, उस पर आपका 10 से बारह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा जाता है, बारह हज़ार रुपये समथिंग एक्स्ट्रा जाएगा। छः इंच का और दस इंच का दोनों दूँगा। अब आप समझ जाइए भाई कितनी हैवी मशीन बना रखी है कि डीजे में भी काम कर रहा है और e-rickshaw magnet charger में भी काम कर रहा है और आपका ई बाइक का भी चार्ज करना है तो ई बाइक का भी चार्ज होगा, ठीक है। लेकिन ये फैसिलिटी केवल केवल जो डीजे मशीन का ऑप्शन जो है डबल डोर की मशीन में अवेलेबल है, सिंगल डोर की में अवेलेबल नहीं है। फिर मिलते हैं नए वीडियो पे, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और एक चीज़ और, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वेट देख लीजिए, ठीक है, वेट इसका काफ़ी अच्छा होगा। और ये वाली मशीन जो होगी डीजे वाली वो काफ़ी ऊंची होगी, वो भी मैं आपको एक दो दिन के अंदर मैं दिखा दूंगा, ठीक है।